एलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आपके साथ शेर करने वाले हैं कुछ बेश्ट 2020-2023 की वालीवुट फिल्मों के नाम इस लिश्ट के अंदर ज्यादातर फिल्में एक्सन, थ्रेलर, क्राइम और सस्पेंज वाली होंगी हो सके तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा उसके बाद ही आपको समझ आ सकता है कि कौन सी मूवी आपको देखनी है यह सभी मूवी मैंने IMDV की रेटिंग के अनुसार रखी है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेश्ट है कि वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा यदि आपने हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया है तो प्लीज उसको भी जॉइन कर लीजिएगा तो विना किसी दे रही के शुरू करते हैं आज का वीडियो इस लिश्ट में नमबर पांच की हमारी मूवी है रनवेट 34 2022 में आई थी ये मूवी आईम डिवी पर इस मूवी को 10 में से 7 की रेटिंग दी गई थी मूवी में अजय देबगन, अमिताब बच्चन, रकुल प्रीत सिंग और बोमन एरानी लीड डोल में दिखाई देंगे मूवी की कहानी बिकरान खन्ना की है, जो अपनी बेटी से फोन पर कहता है मैं चीजे कभी नहीं भूलता, मेरे पास फोटोग्राफी मेमोरी है उसके जनम दिन पर आने का वादा करता है, वह रात बर दोस्तों की बीच पार्टी करता है और अगले दिनों से दुबई से कोचीन के लिए एक उडान सौपी जाती है उसके साथ उनकी को-पाइलेट भी होती है एक नियमित यातरा के तौर पर शुरू हुए यह सफर तब एक भयाना खौप की तरह वन जाता है जब उसे खराब मौसम का सामना करना पड़ता है 25,000 फीट की उचाई पर उडान वर रहे इस फ्लाइट के यातरों की जान खत्रे में आ जाती है ऐसे समय में तान्या के सुझावों के बिप्रीत जाकर विक्रान लक्ष को भी बदलता है बलकि लेंडिंग करने से ठीक पहले मेडे मैसेज बेचता है हाला कि खराब मौसम, खराब वीजिविलिटी और इनन की कमी होने के वाबजूद भी बिक्रान फिलाइट को सुरक्षिर लेंड कराता है लेकिन इसके बाद भी बिक्रान को कट घरे में खड़ा किया जाता है अब यह आपको मूवी में देखना है कि बिक्रान को कट घरे में क्यों खड़ा किया जाता है यह एक सच्ची घटना पर अधारत फिल्म है इस लिश्ट में नमबर चार की हमारी मूवी है An Action Hero 2022 में आई थी मूवी IMDB पर इस मूवी को 7.1 की रेटिंग मिली थी मूवी में आयश्मान खुराना, जैदीप, एहलावत, मलाइका अरोडा और भी कई सारे एक्टर्स देखने को मिलेंगे फिल्म की शुरुआत होती है लंदन पुलिस के सामने हतकली पहने बैठे सुपर्स्टर मानब से वह पुलिस को बताना शुरू करता है कि वो इस हाल में कैसे पहुँचा मानब एक एक्षन फिल्म की शूटिंग के लिए हर्याना पहुँचता है जहां एक दिन बहस बहस में उसके हातों वहां के एक नेता के भाई की मौत हो जाती है इस गटा से मानब घबरा जाता है और रातो रात हर्याना से मुंबई मुंबई से लंदन वाग जाता है वह लंदन से केस लड़कर अपनी बेगनाई साबित करना जाता है लेकिन बिक्की का बड़ा भाई भूरा किसी भी तरह मानप को जान से मारना चाहता है मानप की हत्या करने के लिए वह भी लंदन पहुंच जाता है अब आपको ये फिल्म में देखना है क्या भूरा मानप को जान से मार पाएगा क्या मान अप अपनी बेगणाई साबित कर पाएगा या नहीं इस लिश्ट में नमबर तीन की हमारी मूवी है ब्लेडी डैडी 2023 में आई थी मूवी आयम डीवी पर इस मूवी को साथ पॉइंट एकी रेटिंग दी गई है मूवी में शायद कपूर, डैना पेंटी, रौनित रॉय, संजे कपूर और भी कई सारे एक्टर्स देखने को मिलेंगे फिल्म की शुरुआत बहुती थ्रिलर अंदाज में होती है जहां नार्कोटिक्स कंट्रोल वियोरो का अंडरकवर अपसर सुमेर अपने साती जीशान सिद्धिकी के साथ पचास करोर की खेप चब्द करने के लिए सीक्रेट आपरिशन पर निकलता है सुमेर ड्रक्स हासिल कर भी लेता है मगर गड़वर तब होती है जब ड्रक्स माफिया के गुंडे उसे देख लेते हैं ड्रक्स माफिया का सरगना सिकंदर सुमेर के वेटे आथरब को किडनाइप कर लेता है और शर्थ रखता है कि उसका बेटा तब ही वापस मिल सकता है जब वह उसका ड्रग्स लोटाएगा सुमेर का अपनी पत्नी से तलाख हो चुका है और वेटे के अपरहन का कार्ण तब होता है जब वह उसके साथ छुटियां मेताने आया हुआ था सुमेर ड्रक्स के साथ सिकंदर के होटल पहुंचता है और वह ड्रक्स को लेडिस ट्वाइलेट में छिपा देता है और सिकंदर के पास यह कनफर्म करने जाता है कि उसका बेटा उसके पास सुरक्षित है या नहीं जब वह ड्रग्ज लेने लेडिश ट्वाइलेट में दुबारा जाता है तब वहां से ड्रग्ज गायव होती है अब यह आपको मूवी में देखना है कि ड्रग्ज को किसने चुराया है क्या सुमेर अपने बेटों को बचा पाएगा या नहीं इस लिष्ट में नंबर दो पे जिस मूवी को मैंने रखा है उस मूवी का नाम है फ्रेडी 2022 में आई थी मूवी IMDB पर इस मूवी को 7.4 की रेटिंग दी गई थी मूवी में कार्दिकारियन, अलाया आयफ, वियान चौधरी और भी कई सारे एक्टर्स देखने को मिलेंगे फिल्म की कहानी डाक्टर फ्रेडी जिनवाला की है जो अपने सोल मेट की तलाश में है वह एक सफल डाक्टर तो है लेकिन अंतर मुखी होने की बज़े से वह चाहा कर भी किसी से मेल जोल नहीं कर पाता है उसका सिर्फ एक दोस्त है हार्डी जो उसका कचुआ है ऐसे में उसकी मुलाकात होती है काईनाज इरानी से जो शादियू शोदा है लेकिन घरेलियू हिंसा का शिकार होती है काईनाज से फ्रेडी की मुलाकात बत और मरीज होती है लेकिन जल्दी ही दोनों एक दूसरे के प्रती आकर्शित हो जाते है और फ्रेडी शादी के सपने देखने लगता है अब ये आपको फिल्म में देखना है क्या फ्रेडी काइनास से साधी कर पाएगा या नहीं इस लिश्ट में नमबर वन की हमारी मूवी है सिर्फ एक बंदा काफी 2023 में आई थी मूवी IMDb पर इस मूवी को 7.9 रेटिंग दी गई है मूवी में मनोज बाचपेई, प्रियंका सेठी, सूरिय मोहन कुल स्रेष्ट, लीड डोल में दिखाई देंगे मूवी की कहानी 2013 से शुरू होती है जब एक नावालक लड़की देश के जाने माने बाबा के खिलाफ रेप का केस दर्ज कराती है मावला कोड तक पहुंचता है, जहां एक तरफ बाबा को बचाने के लिए शर्मा जी और दूसरी तरफ है पीसी सोलंकी जब करोडो अनुआयों वाले बाबा को कटगरे तक आना पड़ता है पीसी सोलंकी बाबा के खिलाफ पाकसो एक्ट के तयmand केस लड़ता है, इसी भीच कई गवाहों की हत्याक कर दी जाती है सोलंकी को भी जान से मारने और धमकानी की कोशिश की जाती है अब ये आपको मूवी में देखना है क्या सोलंकी बाबा को सजा दिला पाता है या नहीं यह एक सची घटना पे आधारित मूवी है तो दोस्तो इस लिश्ट में से आप लोगों ने कौन सी मूवी नहीं देखी थी कमेंट करके जरू बताईएगा उमीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा